अमेरिका के टेकसेस में गोली बारी की अलग-अलग घटनाओं में पांच लोगों की मौत हो गई रॉब्स टाउन सिटी के सचिव हर्मन रोडरिक्स ने ट्विटर पर बताया कि रेटोमा मैनोर नर्सिंग होम में एक गोली बारी की घटना में तीन लोगों की मौत हो गई एक घर में दो और लोगों के शव बरामद हुए है जिनका इस गोली बारी से संबंद है हर्मन रोडरिक्ज ने बताया कि अपराधियों नर्सिंग होम में दो पुर्षों और एक महिला को मृत पाया मृत कों में हमलावर भी शामिल है उन्होंने बताया कि अधिकारियों का मानना है कि गोली बारी की घटना एक दूसरे से जुड़ी है अभी पीडितों की पहचान नहीं हो पाई है